जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी का Divya Srijan में। प्रत्येक दिवस की भांति फिर हम यहाँ पर आज लाइव चर्चा का यह कार्यक्रम और उस कार्यक्रम में बहुत ही चिंतनीय विषय लेकर हम उपस्थित हुए हैं। विषय है, क्या तुम मिथ्याचारी हो? मिथ्याचारी होने का अर्थ क्या है? आज हम सब इस विषय पर चिंतन करेंगे। तो श्रीमद्भगवद्गीता में भगवान श्री कृष्ण, यद्यपि देखिए होना ऐसा चाहिए कि श्रीमद्भगवद्गीता के सारे विषयों को एक ही वीडियो में चर्चा कर लिया जाए। कभी-कभी मुझे लगता है कि एक बार मैं लाइव आऊं और जब तक गीता के सारे श्लोक ना ख़त्म हो जाए तब तक बोलता ही रहूं, लेकिन यह भी बहुत संभव वाली बात नहीं है। अगर मैं कर दूं तो शायद आप ना इतनी देर तक लगातार सुन पाएँ। फिर भी कभी बहुत समय रहा, सारा दिन खाली रहा, तो कुछ ना कुछ ऐसा करने का प्रयास करेंगे कि पूरी गीता को एक साथ ही। क्यों? इसलिए क्योंकि सारी बातें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। अध्यायों में बांटना तो बाद के विद्वानों ने किया है, लेकिन जब श्री कृष्ण अर्जुन को सुना रहे हैं वो तो सीधा सुना रहे हैं ना, वो अध्याय चैप्टर थोड़ी ना डिवाइड करके सुना रहे हैं। तो होता क्या है कि थोड़ा सा कृष्ण की बातों में जो प्रभाव है उस प्रभाव में थोड़ी सी कमी आती है जब हम बहुत अलग-अलग वीडियो करते हैं। लेकिन अभी तो जब हमने शुरुआत कर दी है इस पैटर्न में तो अभी ऐसे ही चलेगा। जब ये पूरा हो जाएगा तो फिर हम कोशिश करेंगे कि एक बार लाइव आएंगे, शायद आठ घंटे के लिए आएँ या पाँच छः घंटे के लिए लगातार। अब कितने घंटे चल जाए बताना मुश्किल है, लेकिन वह लाइव चलेगा।
और कोशिश करेंगे कि लंबे समय तक पूरी गीता को एक साथ समझने की कोशिश। जी हाँ, उससे उसका यह महत्व आएगा कि किसी भी बात की गंभीरता को और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। अब जैसे यह बात मैं कहने जा रहा हूं कि क्या तुम मिथ्याचारी हो, तो मिथ्या आचरण क्या है, मिथ्याचारी भगवान ने किसको कहा है? तो भगवान अर्जुन के प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं। पहले तो आप ये समझिए, प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं। अर्जुन का प्रश्न है, पहले उसका प्रश्न था कि स्थित प्रज्ञ के लक्षण क्या है, जो कि दूसरे अध्याय में आता है। तो भगवान ने स्थित प्रज्ञ के लक्षण बताए कि कुछ लोग जो है बाहर से विषयों का त्याग करते हैं, लेकिन उनकी बुद्धि में विषय रस बनी रहती है और रस बुद्धि बनी रहती है। तो बुद्धि में विषय रस होने के कारण उनका दोबारा पतन होना संभव होता है, वो पतन को प्राप्त होते हैं बार बार। भले ही वो बाहर से बहुत दिखा रहे हैं कि वो भिक्षा मांगकर जीवन व्यतीत कर देंगे, ब्रह्मचारी बन-, बनकर जीवन व्यतीत कर देंगे, लेकिन अगर बुद्धि में विषय रस थोड़ा सा भी है तो वो कहीं ना कहीं काम कर जाएगा। बाहर से आप कितना भी, कितना भी आप ऐसा प्रयत्न करो, कितना भी आप ऐसा प्रयास करो, तो वो रहता है। हाँ, अगर वो बहुत कम मात्रा में है और आप उसके साथ मैनेज कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। अन्यथा व्यक्ति को ऐसे आचरण से बचना चाहिए, इसमें नुकसान है जब तक वो ध्यान योग के मार्ग पर ना चले। इसीलिए कई लोग, कई युवा या कई लोग ब्रह्मचर्य पालन की बात करते हैं, आप ब्रह्मचर्य पालन कीजिए, लेकिन पहले योगी बनिए, पहले योग साधना शुरू कीजिए। आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, धा-, ध्यान सबको समझते हुए आप आगे बढ़िए, फिर ब्रह्मचर्य पालन करें तो हो सकता है कि आपको बहुत अच्छी सफलता मिल जाए। अन्यथा मिथ्या आचरण ही करते हुए आप नजर आएंगे। तो भगवान अर्जुन को यह मिथ्या आचरण का विषय पहले ही समझा चुके हैं, लेकिन अब वो बोल रहे हैं, थोड़ा सा कटु लगे अर्जुन को, थोड़ा चुभना चाहिए बात। जब किसी को बोलो ना कि तुम मिथ्याचारी है तो उसको लगती है, थोड़ी सी बात उसको चुभती है। जब किसी को कह दो कि तू मिथ्याचारी है तो उसे बात लगती है, उसे बात चुभती है। तो श्री कृष्ण यहां पर दोबारा बोल रहे हैं कि मिथ्या आचरण, वो पहले भी मिथ्या आचरण को थोड़ा समझा चुके हैं, फिर से बोल रहे हैं। और अब अर्जुन का प्रश्न है कि ज्ञान योग और कर्म योग में श्रेष्ठ कौन सा है।
जब आप कर्म योग को ही ज्ञान योग से श्रेष्ठ मना मानते हो तो फिर मुझे आप ज्ञान योग में क्यों लगाते हो? मुझे भयंकर कर्मों में, जब आप ज्ञान योग को क्षमा करें, जब आप ज्ञान योग को कर्म योग से श्रेष्ठ मानते हो तो मुझे भयंकर कर्मों में क्यों लगाते हो? ये अर्जुन का प्रश्न है। उसी का उत्तर देते हुए भगवान अर्जुन से कहते हैं कि अर्जुन, कर्मों का कोई विकल्प नहीं है। हाँ, जो सांख्य योगी हैं, जिन्होंने उस परम तत्व का साक्षात्कार भी कर लिया है, वह ध्यान योग में काफी आगे बढ़ चुके हैं, सिद्ध अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं, उनकी बात अलग हो जाती है। वो स्वाभाविक रूप से निष्काम कर्म योगी बन जाते हैं, वो अपने स्वभाव से ही निष्काम कर्म योगी होते हैं। उन्हें कोई निष्काम कर्म का अभ्यास नहीं करना पड़ता, कोई प्रयत्न नहीं करना पड़ता, वो स्वभाव से ही निष्काम कर्म योगी, क्योंकि वो उनका लक्ष्य कुछ और हो जाता है और संसार में करने योग्य कर्मों को भी वो करते रहते हैं, तो वो निष्काम कर्म योगी अपने स्वभाव से ही बन जाते हैं। लेकिन जो नहीं है उसको निष्काम कर्म योग करना चाहिए, क्योंकि कर्म ना करने से भी निष्कर्मण्यता तो प्राप्त होगी नहीं। ऐसा तो नहीं है कि कर्म का दोष नहीं लगेगा। कर्म नहीं करने से भी निष्कर्मण्यता प्राप्त नहीं होगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कर्म का दोष नहीं लगेगा। भाई, कर्म का दोष तो फिर भी लगना ही है आपको। और दूसरी बात कि कर्म ना करने से सिद्धि भी तो नहीं होने वाली है। तो इसका निर्णय है कि तुम्हें कर्म करना चाहिए। और दूसरी बात कि यह प्रकृति के वशीभूत तुमको कर्म करना ही है। अगर तुम ये कहते हो कि मैं कर्म नहीं करूंगा तो वह भी एक मिथ्या आचरण है, क्योंकि ऐसा तो संभव ही नहीं कि कर्म नहीं करोगे। प्रकृति के तीन गणों के वशीभूत संपूर्ण जीव जगत कर्म कार्य करने के लिए विवश किया जाता है, बाध्य किया जाता है। यह उसके हाथ के बाहर है कि वो कर्म नहीं करेगा। यह पूर्णतः असंभव है कि वह कर्म नहीं करेगा। कर्म तो वो करेगा। हाँ, सिद्ध योगियों की बात अलग है कि वो अपने आप को सम अवस्था में स्थित कर दे तो वो कोई कर्म नहीं करेंगे, और सम अवस्था में ना भी हो, विषमता की ओर भी आ जाएं अपनी इच्छा से, तो वो अवतारी कहलाएंगे, तो उन वो अपनी इच्छा से फिर कर्म करते हैं। लेकिन कर्म तो फिर भी करना ही पड़ेगा, ये कर्म से बचना संभव नहीं। इसलिए करने योग्य उचित कर्म करना चाहिए। बाहर का आचरण करने से तो मिथ्या आचरण होता है। और यही तथ्य भगवान कह रहे हैं, कर्मेंद्रियाणि संयम्य या आस्ते मनसा स्मरण इंद्रियार्थान विमूढ़ात्मा मिथ्याचार सोच्यते। जो कर्मेंद्रियों, संपूर्ण इंद्रियों को हठपूर्वक रोककर मन से इंद्रियों के विषयों का चिंतन करते हुए बैठता है।
जो कर्म इंद्रियों को हठपूर्वक रोक कर मन से इंद्रियों के विषयों को चिंतन करते हुए बैठता है, वह मूढ़ बुद्धि वाला व्यक्ति, वह मूढ़ बुद्धि वाला मनुष्य मिथ्याचारी, विमूढ़ आत्मा मिथ्याचार। वह मूढ़ बुद्धि वाला मनुष्य मिथ्याचारी, मिथ्या आचरण करने वाला कहा जाता है। जो कर्म इंद्रियों को हठपूर्वक तो रोक लिया, लेकिन मन से इंद्रियों के विषयों का चिंतन, मतलब मन में, बुद्धि में विषय रस तो बना ही हुआ है ना, तो मन चिंतन करेगा ना, मनसा रूप से वह उसका चिंतन चल रहा है, क्योंकि बुद्धि में विषय रस है, बुद्धि में ही वह विचार बना हुआ है, बुद्धि से वह विचारना हो रही है, तो मन भी उसके फ्लो में आ ही जाएगा। तो फिर मन से बुद्धि में है और बुद्धि से ऐसी विचारना अगर हो रही है, मन अगर विषयों का चिंतन कर रहा है और बाहर से कोई कर्म नहीं किया जा रहा है, बाहर से तो भैया तुम ब्रह्मचारी हो, लेकिन मन क्या कह रहा है कि किसी स्त्री को मत देखो, नहीं तो ब्रह्मचर्य खंडित हो जाएगा। ब्रह्मचर्य खंडित हो जाएगा, ब्रह्ममय आचरण। क्या ब्रह्म भी कभी खंडित हो सकता है? जो ब्रह्म है वो कभी खंडित नहीं होता, ये ध्यान रखिएगा। तो जिस दिन आप सही मायनों में ब्रह्मचारी बन जाओगे, उस दिन ब्रह्मचर्य खंडित होने का कोई विषय भी नहीं बचेगा। जिस दिन आप सही अर्थों में ब्रह्मचारी हो जाओगे, तो उस समय आपका ब्रह्मचर्य कभी खंडित होने का विषय ही नहीं बनेगा। कोई विषय ऐसा नहीं बनेगा कि जिससे कि आप, आपका ब्रह्मचर्य खंडित हो जाए। क्यों खंडित? अरे ब्रह्मचर्य भी कोई खंडित होता है? जब ब्रह्म खंडित नहीं हो सकता तो ब्रह्मचर्य भला क्यों खंडित हो? लेकिन आजकल लोग कहते हैं कि मेरा ब्रह्मचर्य खंडित हो गया, ब्रह्मचर्य खंडित हो गया। अरे कैसा ब्रह्मचर्य था? इसका मतलब अभी ब्रह्म तक तुम्हारा आचरण पहुंचा नहीं था। अगर ब्रह्म तक तुम्हारा आचरण पहुंच गया होता तो कभी खंडित ही नहीं होता। बाहर से बहुत त्याग कर कर मन से चिंतन करने वाले निश्चय ही मिथ्याचारी कहे गए हैं। पहले भी भगवान इस विषय को कह चुके हैं कि भाई बाहर से तो तुमने निराहारस्य, निराहारी बन गए, विषयों का त्याग तुमने कर दिया, लेकिन बुद्धि में तो विषय रस बने रहते हैं, क्योंकि वह संस्कार है। आहार निद्रा भय मैथुनम मात्र इस जन्म का संस्कार नहीं है, जन्मों जन्मांतर का संस्कार है आपके भीतर। तो इसका मतलब क्या है? यह वृत्तियां कभी खंडित नहीं होती। इसका मतलब क्या है? कभी ब्रह्मचर्य हो ही नहीं सकता। जी नहीं, ऐसी भी बात नहीं है। ब्रह्मचर्य हो सकता है, सही मार्गदर्शन और सही योग हो और बाहरी प्रदर्शन से बचाव हो।
बाहर से जो ब्रह्मचारी बनने का जो क्रियाकलाप है या बाहरी प्रदर्शन में जो ब्रह्मचारी दिखने का या बनने का जो क्रियाकलाप है, अगर उससे अपनी पहले रक्षा करो, वो काम मत करो, मिथ्या आचरण मत करो, और सही विधि से, सही साधना से, सही योगाभ्यास से, सही विषयों को समझकर अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन करो तो आपसे आप निश्चय ही ब्रह्मचर्य का पालन कर पाएंगे। इसलिए श्री कृष्ण से बड़ा ब्रह्मचारी कौन? क्योंकि आजकल हमने अर्थ का अनर्थ कर रखा है। आजकल लोगों ने मात्र बिंदु गिरना, एक पुरुष के लिए वीर्य गिरना मात्र ही ब्रह्मचर्य का खंडन है। जी नहीं, ब्रह्मचर्य तो बहुत बड़ी चीज है, ये तो बहुत छोटी चीज है उसके सामने। हमारे देश में ऐसे योगी महात्मा हुए, सिद्ध योगी हुए, श्री श्यामाचरण लाहिड़ी महाशय और दूसरे कई संत योगी हुए, राजा जनक हुए, श्री रामचंद्र हुए, श्री कृष्ण स्वयं महायोगी परम ब्रह्मचारी। कृष्ण से बड़ा ब्रह्मचारी कौन? स्वयं कृष्ण ही परम ब्रह्मचारी है। श्रीमद् भागवत महापुराण पढ़ेंगे तो सबसे बड़ा बड़ा ब्रह्मचारी कौन है? वो कृष्ण ही तो है। कृष्ण से बड़ा ब्रह्मचारी कौन? राजा जनक, विदेह जनक, उनसे बड़ा ब्रह्मचारी कौन? कलयुग में भी ऐसे योगी संत हुए जो ब्रह्मचारी हुए, श्री श्यामाचरण लाहिड़ी महाशय, अब उनका जीवन पढ़ोगे, और भी कई योगी संत हुए, ठीक ना। तो जो ऐसे योगी संत हुए वो सब भी ब्रह्मचारी थे। क्यों ब्रह्मचारी थे? अब अब उनमें से वो शादीशुदा भी थे, संतान भी थे, उनकी संतानें भी होती थीं। तो अब बोलोगे आप कि भाई विवाह भी किया, संतान भी हुआ, तो ब्रह्मचारी कैसे हुए? जी हाँ, विवाह भी किया, संतान भी हुई, तो भी ब्रह्मचारी हुए, क्योंकि वह ब्रह्ममय आचरण को तक पहुंच गए और उन्होंने सारा प्रयास उस ब्रह्ममय आचरण तक पहुंचने में ही लगाया। तो यही उनका प्रयास था, इसलिए वो ब्रह्मचारी हुए, मिथ्याचारी नहीं हुए। लेकिन मिथ्या आचरण कब है? जब बाहर से प्रदर्शन हो। अब हम कहते हैं कि हनुमान जी ब्रह्मचारी थे, तो हनुमान जी ब्रह्मचारी थे, उनका आचरण ब्रह्ममय था, इसलिए ब्रह्मचारी थे, इसलिए नहीं कि उन्होंने विवाह नहीं किया था।
इसलिए नहीं कि उन्होंने विवाह नहीं किया था, वो ब्रह्मचारी थे क्योंकि वो सम, समर्पित भाव से अपने कर्म करते थे। उनके विचार ऐसे थे, उनका संकल्प वैसा था, उनकी साधना की या योग साधना की अवस्था वैसी थी, इसलिए वो ब्रह्मचारी थे। अन्यथा तो समाज में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने विवाह नहीं किया, उनकी उम्र पचास साठ साल होने वाली है, तो क्या आप उनको ब्रह्मचारी कह दोगे? ऐसे लोग हैं। अब किसी व्यक्ति का नाम नहीं लेना चाहिए, लेकिन ऐसे लोग हैं, उन्होंने नहीं किया, विवाह नहीं किया, मर्जी है उनकी, बहुत धन वैभव है, उनको जरूरत नहीं कुछ, शायद इस तरह की धारणा हो या जो भी धारणा हो, जो भी विचार हो उनके। तो ब्रह्मचारी होना, मिथ्याचारी होना, तो चेक करो कहीं तुम मिथ्याचारी तो नहीं, कहीं तुम मिथ्याचारी तो नहीं हो, ऐसा तो नहीं कि तुम मिथ्याचारी। इसलिए भगवान पहले भी कर चुके हैं कि इससे बेहतर है कि तुम इंद्रियों द्वारा कर्म करो, इंद्रियों द्वारा भोग करो, लेकिन अपने बुद्धि को विषय रस से मुक्त रखो, फिर तुम्हारा ब्रह्मचर्य सिद्ध होगा। फिर अगर तुम अपने कर्तव्य के कारण कर्म करते भी हो, जैसे अर्जुन को आज युद्ध करना है, हो सकता है कि किसी को अपने कर्तव्य में विवाह करना पड़े, और हो सकता है कि किसी को कर्तव्य में आजीवन ब्रह्मचारी रहना पड़े। तो यदि तुम ऐसा करते हो तो निश्चय ही तुम ब्रह्मचारी में गिने जाओगे, मिथ्याचारी में नहीं गिने जाओगे। तो निष्काम भावना से कर्म योग करने से कोई ब्रह्मचारी होता है, अन्यथा सकाम होकर किए गए कर्म और निश और बाहर से कर्मों का त्याग और भीतर में कर्मों का चिंतन, वासनाओं का चिंतन, भोगों का चिंतन और उससे ना बच पाना, और फिर ये नियम बना देना कि हम तो भाई किसी स्त्री को नहीं देखते हैं, हम तो ये नहीं करते हैं। ब्रह्मचर्य तो तुम्हारा तब है ना जब तुम्हें स्त्री दिखे भी और तुम्हारा मन चंचल ना हो, तुम्हें भोजन, स्वादिष्ट भोजन दिखे, स्वादिष्ट भोजन का सुगंध भी तुम्हें आए और तुम्हारा मन चंचल ना हो, तुम्हें भूख ना लगे, तब ठीक है, नहीं तो व्यर्थ मिथ्या आचरण की तरह ही सारे कार्य होंगे फिर। इसलिए भगवान कहते हैं कि इस मिथ्या आचरण से बेहतर क्या है, इस मिथ्या आचरण से बेहतर क्या है, मिथ्या आचरण से बचने का तरीका क्या है? तो भगवान अगले श्लोक में कहते हैं, यस्त्विंद्रियाणि मनसा नियम्यारभ नियम्यारभते अर्जुन कर्मेंद्रिये कर्म योगम सक्तः स विशिष्यते। परंतु हे अर्जुन, हे अर्जुन, जो मनुष्य मन से इंद्रियों पर नियंत्रण करके आसक्ति रहित होकर निष्काम भाव से कर्म इंद्रियों के द्वारा कर्म योग का आचरण करता है, वही श्रेष्ठ है। देखिए, यहां पर मिथ्याचारी वह व्यक्ति है जो बुद्धि में तो उसके विषय रस भरा पड़ा है, लेकिन बाहर से लौकिक आचार में, व्यवहार में वह ब्रह्मचारी अपने आप को दिखा रहा है या फिर श्रेष्ठ दिखा रहा है, श्रेष्ठ दिखा रहा है, ब्रह्मचारी दिखा रहा है, साधु दिखा रहा है, वह निश्चय ही मिथ्याचारी है, वह निश्चय ही मिथ्याचारी है। अब व्यभिचारी कौन है? जो पूरी तरह से आसक्त भी है और आसक्त रूप से कर्म भी कर रहा है, तो वह भी कम से कम मिथ्याचारी होने से थोड़ा बेहतर है वो। और सर्वश्रेष्ठ क्या है? सर्वश्रेष्ठ यह है, सर्वश्रेष्ठ यह है जो अपने इंद्रियों से सारे करने योग्य कर्तव्य कर्मों को भी कर जाए, सारे कार्यों को भी करे, लेकिन अनासक्त भाव से करे, इंद्रियों के वशीभूत ना करे और सकाम होकर ना करे, निष्काम होकर अगर वो सारे करने योग्य कर्मों को करता है तो वह श्रेष्ठ है, वह श्रेष्ठ है। लेकिन व्यभिचारी जो जानबूझकर गलत कर्म करे, ना लौकिक व्यवहार की मर्यादा को रखे और मन तो उसका पतन है ही, जानबूझकर अगर वह किसी के हक को मारते हुए, जैसे व्यभिचारी यहां दुर्योधन है, मिथ्याचारी अर्जुन है, ठीक ना? व्यभिचारी यहां कौन है? दुर्योधन व्यभिचारी व्यक्ति है, जिसको कोई मान मर्यादा से मतलब नहीं है, अपने स्वार्थ, अपने अहंकार, अपने तामसिकता को सिद्ध करने के लिए, साधने के लिए वो कितना भी नीचे गिरने के लिए तैयार है। लाशें बिछती हैं, बिछ जाए, मरते हैं लोग, मर जाएं, मुझे तो पूरा पृथ्वी पर राज चाहिए, पांडवों को एक सुई की नोक के बराबर भी नहीं मिलना चाहिए। तो यहां पर दुर्योधन व्यभिचारी है, अर्जुन मिथ्याचारी हो रहा है। हुआ नहीं है अभी, कृष्ण उसे समझाने में लगे हुए, रोकने में लगे हुए। अर्जुन बोल रहा है मैं ब्रह्मचारी की तरह भिक्षा मांग कर, जैसे कि ब्रह्मचारी का जीवन होता है, भिक्षा मांग कर गुजारा कर लेता, मैं वैसे ही गुजारा कर लूंगा, मुझे युद्ध नहीं करना। तो श्री कृष्ण सीधा अर्जुन पर यह तीर मार रहे हैं कि भाई ये तो मिथ्या आचरण होगा तेरा, तू तो मिथ्याचारी कहलाएगा, यह तो बहुत निकृष्ट कार्य होगा तेरे लिए, तेरा स्वधर्म कुछ और कहता है और तू कुछ और कर्म करने में लगा हुआ है।
तो यह मिथ्या आचरण कहलाएगा। वैसे देखिए, समाज और संसार तो मिथ्या आचरण से भरा पड़ा है। लोग बहुत तरह की बातें करते हैं और कुछ करना कुछ और शुरू कर देते हैं। और दुर्भाग्यपूर्ण यह होता, ठीक है मिथ्या आचरण है, लोग करते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है, लेकिन बिजनेसमैन में, बिजनेस के फील्ड में लोग करते हैं मिथ्या आचरण, लेकिन जो है दुर्भाग्यपूर्ण तब होता है जब कोई ऐसी समाज सेवी संस्था जो कि आपको दिखाए कि वह तो सारी चीज़ें दान कर रही है, वह तो आपको सब कुछ फ्री में ज्ञान दे रही है, सब कुछ फ्री में दे रही है, सब कुछ निःशुल्क दे रही है, लेकिन बाद में वह व्यापार शुरू कर दे, बिजनेस शुरू कर दे। ऐसी एक मैं संस्था के बारे में जानता हूँ, वहाँ से बहुत वर्ष पहले, आज से लगभग दस वर्ष पहले कभी मैं जुड़ा हुआ था वहाँ से। तो संस्था ने खूब प्रचार किया कि सारे जितने भी साधु संत हैं वो तो सामान बेचते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, और हम तो ऐसा कुछ भी नहीं करते, हम तो समाज की सेवा कर रहे हैं, निःशुल्क ज्ञान दे रहे हैं और हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए आप हमारा साथ दीजिए। संस्था दान लेती थी, हाँ, मांगती नहीं थी। बहुत सारे लोग इस बात से प्रभावित होते थे। लेकिन फिर धीरे धीरे संस्था ने संस्था ने पहले किताबें बेचनी शुरू की। चलो किताबें तो ज्ञान का ही प्रचार होता है, ठीक, अच्छी बात है। संस्था ने फिर तथाकथित गुरु जी के अपने फोटो स्वरूप बेचने शुरू किए, चलो ये भी चल जाएगा। फिर सीडी कैसेट बेचने शुरू किए प्रवचनों के, वो भी ठीक है, यथासंभव वह भी चलेगा, ठीक है जी चलो। और फिर जो है संस्था ने दवाइयाँ बेचनी शुरू की, फिर नमक तेल बेचने शुरू किए, फिर किराने का सारा सामान बेचना शुरू किया, ग्रोसरी शॉप का, ग्रोसरी स्टोर का सारा सामान बेचना शुरू किया, फिर मिल्क प्रोडक्ट बेचने सारे शुरू कर दिए, फिर प्रॉपर्टी का बिजनेस भी शुरू कर दिया, टाउनशिप बसाना शुरू कर दिया, पता नहीं क्या क्या। और शिकार कौन बनता था? जो निःशुल्क के नाम पर उनसे जुड़ जाते थे कि भाई यहाँ तो सब कुछ निःशुल्क बताया जाता है, सिखाया जाता है, वही शिकार बनते थे। और फिर एक गेम होता था सुपीरियरिटी को कॉम्प्लेक्स बांटने का कि आप तो सबसे बड़े पुण्य आत्मा हैं जो यहाँ से जुड़ गए, इस दरबार से जुड़ गए। कोई एक संस्था ऐसी कहती हो, ऐसी बात नहीं है। आपको आध्यात्मिकता के नाम पर काम करने वाली जितनी भी संस्थाएं हैं, आप उनके दरबार से उनके यहाँ पर जुड़ जाइए, आपसे वो ये जरूर कहेंगे कि आप दुनिया के सबसे भाग्यशाली व्यक्ति हैं। देखिए, इसमें कोई शक भी नहीं है, यदि आप योग मार्ग से जुड़ते हैं तो आप निश्चय ही भाग्यशाली बनते हैं, क्योंकि इस मनुष्य जीवन की सार्थकता योग मार्ग में है।
लेकिन जब संस्थाओं में ऐसी बात कही जाती है तो वो सिर्फ अपने संस्था के लिए कही जाती, दूसरों के लिए नहीं कही जाती कि आप कहीं और भी जुड़ जाएंगे तो भाग्यशाली होंगे, ऐसा नहीं कहा जाता। तो ये बहुत भारी, ये मिथ्या आचरण का एक उदाहरण मैं दे रहा हूं। ठीक है, राजनीतिक वर्ग में मिथ्या आचरण तो हमें साफ-साफ दिखाई देता है, कहना कुछ है, करना कुछ है, भाषण कुछ और दे देना है, वादाएं कुछ और कर देनी है और बाद में काम कुछ और कर देना है, तो ये सब तो चलता ही रहता है। मिथ्या आचरण का खेल खेला जाता है, लेकिन यह बहुत ही कॉमन है, लोग मिथ्याचारी होते हैं। कई बार ठीक है एक सीमा तक, शायद कई बार यह मिथ्या आचरण एक सीमा तक सही भी होता हो किसी स्थान पर, लेकिन स्वयं के लिए तो बहुत सही नहीं होगा। लेकिन लोक व्यवहार में कई बार हमें मर्यादा को निभाने के लिए अगर कुछ आचरण मिथ्या भी है तो ठीक है, व्यवहारिकता में है। लेकिन जब हम किसी को ठगने के लिए, किसी को जस्ट झूठ बोलने के लिए या उनको मैनिपुलेट करने के लिए हम दिखाते कुछ और हैं, मन में रखते कुछ और हैं, और जब वो व्यक्ति हमारी बात मान जाता है, मान लेता है और देखते हैं कि अब तो ये फंस गया, तो अपना असली चेहरा हम ले आते हैं। ये मिथ्या आचरण बहुत बड़े स्तर पर कई बार धर्म के नाम पर किया जाता है, अध्यात्म के नाम पर ऐसा मिथ्या आचरण होता है। ठीक है, कई बार तो लोग, एक महानुभाव मुझको मिले कि आप तो लगता ही नहीं है कि आप DHYAN YOG सिखा सकते हैं, क्योंकि आपने तो कोई योगी वेश धारण ही नहीं किया, आपका तो कुछ ऐसे दाढ़ी बाल भी नहीं दिखाई दे रहा है और इस तरह से, तो आप क्या कैसे DHYAN YOG करवाएंगे? मतलब किसी ने, ऐसा नहीं है कि ऐसे लोग मुझे मिलते हैं, लेकिन कोई ऐसा मिल गया एक बार, कुछ महीनों पहले की बात है। तो इसलिए अब मैंने उससे कहा कि गीता में क्या उपदेश दिया है श्री कृष्ण भगवान ने अर्जुन को, योग का उपदेश दिया है। तो कृष्ण क्या दाढ़ी बाल एकदम साधु वेश में खड़े थे और अर्जुन क्या एकदम घर त्याग कर एकदम ब्रह्मचारी साधु वेश में खड़ा था? नहीं, दोनों राजपुरुष थे। इसलिए गीता का ज्ञान कोई आश्रमों में बैठकर या जंगल में जाकर तपस्या करने का ज्ञान नहीं है। गीता का ज्ञान है जीवन जीने का ज्ञान है। गीता का ज्ञान है बेहतर तरीके से जीवन जीने का ज्ञान, बेहतर तरीके से संसार को समझने का ज्ञान है। और कैसे हम अपने मन, बुद्धि, इंद्रिय, इन सब के साथ, इन सब को साथ में लेते हुए इनका नियंत्रण, इनका संयम करते हुए, संयम शब्द ही श्रेष्ठ है, इनका संयम करते हुए हम इनका सदुपयोग कर जाएं। कर्म तो करना ही पड़ेगा ना, प्रकृति तो छोड़ेगी नहीं, कर्म तो करवाएगी आपसे, आप ना भी करो तो भी करवाएगी। इससे बेहतर है कि संकल्पवान बन के करो। तन में मना शिव संकल्प मस्तु, अपने मन में शिव संकल्प को धारण करो, शुभ संकल्प को धारण करो और शुभ संकल्प को धारण कर कर कर्म करो। ठीक है, कर्म करो। तो इसलिए कर्म करना चाहिए, कर्म अवश्य ही करना चाहिए और संकल्पवान होकर करना चाहिए, करने योग्य कर्म करने चाहिए, कर्तव्य कर्म करना चाहिए। जहां पर आपका कर्तव्य बनता है वो सारे कर्तव्य कर्मों को करना चाहिए, निभाना चाहिए। ठीक है, तो यह सारे विषय हमें बेहतरीन तरीके से समझ में आएंगे। तो इसलिए हमें मिथ्या आचरण से हम यथासंभव बचने का प्रयास करें। अगर यदि कहीं पर मिथ्या आचरण आपको करना पड़ रहा है तो वह व्यवहारिक या मर्यादा के लिए होना चाहिए, ना कि व्यर्थ में लोगों को सवांग धारण करना, व्यर्थ में प्रचार करने के लिए। जी नहीं। कब हनुमान जी ने साधु वेश धारण किया था? गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं, कियहूँ कुवेश साधु सनमानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु, उगरहि अंत न हो ही निबाहु, काल नेमि जिमि रावण राहु। कि काल नेमि, रावण और राहु ने क्या किया था? काल नेमि ने साधु का वेश धारण कर कर हनुमान जी को ठगने का प्रयास किया। रावण ने वेश धारण कर कर सीता जी का हरण कर लिया। राहु ने देवताओं का वेश धारण करके जबरदस्ती अमृत पीने का प्रयास किया। समुद्र मंथन के बाद जो अमृत निकला उसमें, तो इनका कभी कल्याण नहीं होने वाला। यहू कुवेश साधु सन्मानु, और जो कुवेश धारण किए जामवंत जी, कुवेश मतलब योद्धा का वेश, हनुमान हनुमान जी का दबंगों वाला वेश, एकदम गदा लेकर लंका में प्रवेश कर जाते हैं। ठीक है, तो हनुमान जी बजरंग बली का वेश, कियहू कुवेश साधु सन्मानु, अगर साधु कुवेश भी धारण करे तो वो सम्मान के ही योग्य होता है। और आने वाला अगर वो काल उसका सम्मान न करे तो समय उसका सम्मान करता है, इतिहास आने वाला समय उसका सम्मान जरूर करता है। और आज पूरे भारतवर्ष में, पूरे भारतवर्ष में हनुमान जी की जितनी पूजा होती है, चाहे दक्षिण भारत की यात्रा करो, चाहे दक्षिणी भारत की यात्रा करो, चाहे उत्तरी, चाहे पश्चिमी, चाहे पूर्वी, बजरंग बली की पूजा आपको मिलेगी।
ठीक है, तो इसीलिए बजरंग बली तो थे ऐसे कि वो मिथ्या आचरण कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि जो भाव रखते थे वैसे बन जाते थे। सीता मैया के पास गए तो बाल रूप में हो गए अपने आप, वो बाल रूप धारण नहीं किया था उन्होंने, लेकिन सामने माता को देखकर स्वयं ही बाल रूप हो गए। बालपन, बालपन का भाव आया और बाल रूप हो गए। ठीक है, तो इसीलिए मिथ्या आचरण से हमें यथासंभव बचना चाहिए, मिथ्या आचरण से हमें यथासंभव बचना चाहिए और करना चाहिए, अपना कर्म हमें करना चाहिए, करने योग्य कर्म करने चाहिए। फिर भी समाज में, संसार में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कभी मिथ्या आचरण नहीं करते हैं, कम से कम धर्म के क्षेत्र में तो बिल्कुल नहीं करते हैं। ऐसे लोग हैं, मैं ऐसे लोगों से भी मिला। मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि मैंने आपको बताया कि एक संस्था जो निःशुल्क निःशुल्क कहती थी और बाद में सिर्फ व्यापार के अलावा कुछ रहा ही नहीं, तो लेकिन मैं ऐसे लोगों से भी मिला जो बिल्कुल स्पष्टवादी हैं, कोई मिथ्या आचरण नहीं करते हैं। ठीक है, धर्म का प्रचार करते हैं, उसमें भी उनका कोई मिथ्या आचरण, जैसे हैं वैसे करते हैं, और उन्होंने प्रण ले रखा हम ऐसे ही करेंगे। किसी को हमारी बात सुननी है सुने, नहीं सुननी है ना सुने, जुड़ना है जुड़े, नहीं जुड़नी है ना जुड़े, हम ऐसे ही करेंगे, इसी प्रकार से करेंगे। तो बस जीवन को बेहतर ढंग से हमें जीना है और इस सिद्धांत को समझना है। ठीक है, अब कुछ लोग मुझे ऐसा भी कहते हैं कि हम नौकरी चाकरी करते हैं और नौकरी में हमें मिथ्या आचरण करना पड़ता है, क्योंकि हमें कंपनी की जॉब करते हैं, कंपनी को पैसा लाकर देना पड़ता है, कंपनी हमें पेमेंट देती है हर महीने, फिर वहाँ हमें झूठ मूठ उल जुलूल बातें, वो एक अलग विषय है, फिर वो एक अलग विषय है। ठीक है, जहाँ कंपनी के लिए आप कंपनी के रूल्स पर काम कर रहे हैं, हाँ ठीक है, अगर वह भी ना करना पड़े तो बेहतर है, वह भी ना करना पड़े तो बेहतर है, लेकिन विचारणीय तो है, हम उससे भी निकलने का अगर समाधान ढूंढें तो निकल भी सकते हैं, ऐसी बात नहीं कि नहीं निकल सकते, ठीक ना। हम निकलने का समाधान ढूंढें तो भी हम निकल ही सकते हैं। तो निकलना, मिथ्या आचरण से बचने का यही उपाय है कि व्यक्ति निष्काम कर्म योग को अपनाए, किसी भी कर्तव्य कर्म को निष्काम भावना से करे। यह नहीं कि यह मुझे ए, कामना के कारण कर रहा है, लेकिन बस कर्तव्य है तो मुझे करना ही है।
यह ड्यूटी मेरे सामने है और शुभ संकल्पों को करे, संकल्प ले, सही उद्देश्य से करे। अब अर्जुन को समझ में आ रहा है धीरे धीरे कि भाई मुझे तो युद्ध करना चाहिए समाज के लिए, धर्म के लिए, और निष्काम कर्म योग के लिए भी मुझे कर्म युद्ध करना चाहिए। तो अर्जुन की घेराबंदी हो रही है एक तरह से। अर्जुन अपने प्रश्नों के बाण चला रहा है और श्री कृष्ण अपना चक्रव्यूह दे रहे हैं, शास्त्र सम्मत विचार देकर अर्जुन को उसके प्रश्नों का उत्तर देकर उसे परास्त कर रहे हैं ताकि वह युद्ध कर, उसे अर्जुन को बस इतना ही समझ में आना चाहिए कि हाँ यह युद्ध करना उचित है। उसे लग ही नहीं रहा कि यह युद्ध करना सही होगा मेरे लिए। बहुत भारी कंफ्यूजन में है अर्जुन। तो हम भी कई बार कंफ्यूजन में होते हैं और कई बार मिथ्या आचरण लोगों के चरित्र में दिखाई देता है, तो यथासंभव बचने का प्रयास जरूर योगी को करना चाहिए और निष्काम भावना से हम कर्म करें तो स्वतः ही मिथ्या आचरण से हम बच जाते हैं। हम निष्काम भावना से कर्म करें तो स्वतः ही मिथ्या आचरण से हम बच जाते हैं। यह भी हमें समझना चाहिए। ठीक है जिज्ञासु, तो चलिए इसी के साथ मैं अभी विचारों को विराम दूंगा। और DHYAN YOG का COURSE आपको पता ही है। ध्यान देखिए, गीता के जो गूढ़ रहस्य है वो उसके लिए भी DHYAN YOG, शास्त्रों का गूढ़ रहस्य, महर्षि पतंजलि के द्वारा दिया हुआ गूढ़ रहस्य, इन सभी बातों को बेहतर तरीके से समझने के लिए, बेहतर तरीके से समझने के लिए हमें DHYAN YOG का COURSE करना ही चाहिए। 20 दिसंबर से शुरू हो रहा है, 1 मंथ का है। Guided meditation, transcendental meditation, spiritual healing, ये सब इसमें सिखाया जाता है। JUPITER ज्वाइन करेंगे तो guided meditation, transcendental meditation, spiritual healing तीनों आपको इसमें बताया जाएगा। और अगर आप सन MEMBERSHIP ज्वाइन करेंगे तो Guided meditation और ट्रांसेंडेंटल, जो कि DHYAN YOG का COURSE है, वो आपको सिखाया जाएगा। अगर आपने डेमो क्लास नहीं अटेंड किया था तो आप इसको ज्वाइन कर ली, नहीं किया था तो आप इसकी डिटेल्स मांग सकते हैं। कहाँ पर संपर्क करेंगे? Whatsapp करेंगे आप 9661802459, इस नंबर पर आप Whatsapp मैसेज कर कर डिटेल मांग लीजिए, आपको सारा डिटेल मिल जाएगा ज्वाइन करने के लिए। ठीक है, साथ ही प्राकृतिक चिकित्सा का भी COURSE शुरू होता है, online course starting from 20 दिसंबर 2022, तो वह भी शुरू हो रहा है, लाभ उठा लीजिए, स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है। और साथ ही आपको फिलॉसफी का COURSE भी शुरू हो रहा है, तो वह ट्वेंटी नाइन उनतीस उनतीस दिसंबर से शुरू होगा। उसका जो चार्ज है नाइन हंड्रेड रुपीज़, नौ सौ रुपये में होगा। पीछे भी कहा गया था, जिन लोगों ने पीछे ज्वाइन किया था उन्होंने कम कम उसका चार्ज था, लेकिन वो दो महीने के लिए ज्वाइन करना था, दो बार पेमेंट करना था उसमें। तो इसीलिए जिन लोगों ने दो बार पेमेंट नहीं किया है उनका दूसरा महीना चल रहा है, वो ज़रूर कर दें। या तो MEMBERSHIP लिया है तो अपने MEMBERSHIP को कंटिन्यू रखें और दोबारा पेमेंट वो ज़रूर कर दें, या दोबारा MEMBERSHIP अपना बना कर रखें, कंटिन्यू रखें। अगर नहीं किया था MEMBERSHIP से google pay या आदि यूपीआई से किया था तो दोबारा पेमेंट कर दें, वो एक बार मैसेज कर ले सेकंड मंथ का भी अच्छा होगा। तो ये है। बाकी फाइनली यह जो COURSE है ये फर्स्ट टाइम चला था तो एक एक्सपेरिमेंट बेस पर भी चल रहा था एक तरीके से, लेकिन अब ये COURSE जो है आगे बढ़ेगा, चलेगा और हम सब इसका लाभ उठा रहे हैं। लाभ इसका यही है कि कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे कि हमारे शास्त्रों ने क्या समझाया, हमारे वैदिक दर्शन हमें क्या समझा रहे हैं। छह शास्त्र हो गए और तीन नास्तिक दर्शन हो गए, बौद्ध, जैन और चार्वाक, और फिर पाश्चात्य दर्शन हो गए सारे के सारे। इन सब की चर्चा उसमें चल पड़ती है, हो जाती है। तो निश्चय ही यह बहुत ही लाभ पहुंचाने वाला COURSE है। थोड़ा सा इसमें सुनना पड़ता है, समझना पड़ता है, यह जरूर है, लेकिन बहुत लाभकारी है। आप इन सब विषयों को समझेंगे, जानेंगे तो आप खुद पूरे विश्व धर्म दर्शन को और भारतीय धर्म दर्शन को और अच्छे से समझ पाएंगे और विजन क्लियर होगा। बस यही इसका महत्व है। तो ज़रूर आप फिलॉसफी COURSE भी ज्वाइन करें, दर्शन COURSE हम इसको कहते हैं। दर्शन COURSE आप ज्वाइन कर कर इसका पूरा पूरा लाभ उठाएं। तो चलिए आज के कार्यक्रम को यहाँ विराम देते हैं। कल फिर मिलते हैं नाइन पी एम लाइव चर्चा में। जुड़े रहें, बने रहें। बहुत बहुत आभार। ओम तत्सत।